क्या है Aaj Ki Baat? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गाँव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो Aaj Ki Baat मेरे साथ। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Aaj Ki Baat के साथ मैं Urmilesh. दोस्तों आज एक ऐसे विषय पर हम बात करने जा रहे हैं और हमारे साथ एक बहुत जानकार व्यक्ति इस विषय पर भारत में सबसे सुसंगत और वस्तुगत ढंग से, तथ्यपरक ढंग से जो जानते हैं, समझते हैं, बोलते रहे हैं, लिखते रहे हैं, हम ऐसे एक विशेषज्ञ के साथ आज बात करेंगे। और यह विषय है जातिवार जनगणना का। आप सब जानते हैं कि जनगणना किसी भी मुल्क के लिए बहुत महत्वपूर्ण परिघटना होती है। सिर्फ लोकतांत्रिक मुल्क ही नहीं, ऐसे भी मुल्क जहाँ लोकतंत्र नहीं है वहाँ भी जनगणनाएँ होती हैं। लेकिन अपने देश में 2011 के बाद जनगणना ही नहीं हुई। हम हर तरह के आंकड़े उपलब्ध होते हैं हमको, हम उसको परोसते रहते हैं, लेकिन भारत की जनगणना के बारे में कोई फैसला ही नहीं है इतने दिनों से, और लगातार ये मामला टलता जा रहा है। पहले कोरोना के कारण टला, अब किन कारणों से टला कोई नहीं जानता। अब बहुत सारे लोग दबे स्वर से कहते हैं कि चूँकि जातिवार जनगणना का मामला देश की साठ एक फीसदी आबादी में बहुत लोकप्रिय हो चला है, लिहाजा मौजूदा सरकार साठ फीसदी लोगों की लोकप्रिय एक मांग, बल्कि उससे भी ज्यादा परसेंट, उससे बचने के लिए ही 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले इस पर कोई फैसला नहीं करना चाहती। हालाँकि सरकार ने यह पहले ही कह दिया कि वो जनगणना में जातिवार गिनती नहीं कराएगी। इसको लेकर आक्रोश भी ऐसे समाज, समाजों में है, क्योंकि इसी सरकार ने 2018 तक कहा, लगातार कहा कि वो जातिवार जनगणना कराएगी। जैसे एक समय यूपीए सरकार ने कहा था कि वो जातिवार जनगणना कराएगी, लेकिन यूपीए सरकार भी नहीं करा सकी और जनगणना की जगह केवल सामाजिक आर्थिक सर्वे हुआ, उसके भी आंकड़े सामने नहीं आए, उस पर भी बहुत खर्चा हुआ था। लेकिन अब कांग्रेस बिल्कुल पलट गई है। अब उसका कहना है कि वो हर हालत में जातिवार जनगणना आधिकारिक तौर पे एक जनगणना कराएगी जब कभी पावर में आएगी, और विपक्ष के रूप में भी वो इसकी मांग पुरजोर ढंग से करेगी। दोस्तों हम सब जानते हैं कि अंग्रेजों के ज़माने से 1872 से ये जनगणना शुरू हुई अपने देश में, और 1931 तक जातिगत जनगणना के आंकड़े आते रहे। लेकिन 1941 में जनगणना जो हुई वो भी जातिवार जनगणना थी, जातियों की गिनती की गई, लेकिन उसके आंकड़े पब्लिक नहीं हुए क्योंकि वैश्विक परिस्थिति, युद्ध वगैरह की स्थिति के कारण ये रुक गया। आज़ाद भारत में जातिवार जनगणना नहीं की गई। तो अब एक बड़ा प्रश्न है, इसको लेकर कोर्ट केसेज हुई, बहुत सारे राज्यों ने सर्वे किया और उसमें बिहार भी शामिल है। अब देखना यह है कि यह जनगणना कब होती है। जनगणना आयुक्त के कार्यालय की तरफ से संकेत मिल रहे हैं, हालाँकि आधिकारिक घोषणा नहीं है कि अब लोकसभा चुनाव के बाद ही संभव होगा। सरकार भी इसी तरह का इंडिकेशन दे रही है। और लोकसभा चुनाव में क्या ये मुद्दा वाकई बड़ा मुद्दा बनेगा जातिवार जनगणना का? ऐसे बहुत सारे सवाल हैं। एक ये भी सवाल है कि क्या जातिवार जनगणना से जातिवाद बढ़ जाएगा, क्योंकि ऐसा आरोप या ऐसी दलील बहुत सारे लोग देते आ रहे हैं। तो इसीलिए हम इन तमाम पहलुओं पर बातचीत के लिए आज हमने आमंत्रित किया है देश के जाने माने समाजशास्त्री और दिल्ली विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र के प्रोफेसर रहे हैं, जो अभी-अभी हाल ही में रिटायर हुए हैं, Prof Satish Deshpande को। सतीश देशपांडे इन दिनों बेंगलुरु में जो एक बहुत ही बड़ा संस्थान है, in institute of social and economic change, इसमें एम एन श्रीनिवासन चेयर पर है। तो सतीश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। 2018 में मौजूदा सरकार ने भी कहा था कि वो इस बार जातिवार जनगणना कराएगी, फिर भी जातिवार जनगणना से साफ इनकार कर दिया मौजूदा सरकार ने, और वो भी पार्लियामेंट में किया, पार्लियामेंट के बाहर भी कर दिया। अब एक फर्म स्टैंड है कि हम नहीं कराएँगे, क्योंकि अब क्योंकि पर बहुत सारी बातें हैं। सबसे पहली तो बात यह है कि इससे जातिवाद बढ़ता है। कैसे देखते हैं इस आर्गुमेंट को जो मौजूदा जो सत्ताधारी हैं उनके इर्द गिर्द जो विचार रखने वाले लोग हैं, इस तरह का जो डिस्कोर्स सामने आता है कि जातिवार जनगणना कराने से जातिवाद बढ़ेगा, how do you think?
जी, ये तो बहुत पुराना तर्क है। ये आज़ादी के बाद से दिया जा रहा है, बल्कि आज़ादी के पहले भी ये दिया जा रहा था तर्क कि ये विभाजक एक प्रक्रिया है जिससे हमें बचना चाहिए। लेकिन आज की तारीख में जातिवार जनगणना को लेकर के एक बहुत सीधी सी बात है। जब राजनीतिक दल सरकार से बाहर होते हैं तो वो इसकी मांग करते हैं और जब वो सरकार में आते हैं तो मुकर जाते हैं। तो ये लगभग ये पहले कांग्रेस के साथ भी हुआ और अब भाजपा सरकार के साथ भी यही हो रहा है। लेकिन इस सरकार के साथ एक और भी प्रवृत्ति है, एक, एक और भी रुझान है इनका, जो अलग-अलग आंकड़ों में देखा जा रहा है। ये केवल जनगणना की बात नहीं है, आर्थिक आंकड़ों को लेकर के भी ये सरकार बहुत ज्यादा संवेदनशील रही है और ये नहीं चाहती कि इसके खिलाफ या इसके राज के विफलता का किसी प्रकार का प्रमाण आम, आम जनता के सामने पेश किया जाए, कम से कम राजतंत्र से तो नहीं ही पेश किया जाए। तो कई सारे आर्थिक आंकड़ों को भी एक तरह से या तो तोड़ मरोड़ के पेश किया गया है या फिर वो प्रक्रिया ही स्थगित कर दी गई है। ऐसे बहुत सारे उदाहरण गिनाए जा सकते हैं। उसमें जातिवार जनगणना एक उसमें शामिल है, इस, इसकी फहरिस्त में जातिवार जनगणना भी शामिल है। ये मामला अब राजनीतिक स्वार्थ का है। जब किसी दल को लगता है कि उसके पक्ष में जाएगा, किसी प्रकार की जानकारी उसके पक्ष में जाएगी, ऐसा उसका अंदेशा रहता है, तो ये ताबड़तोड़ ऐसी जानकारी को प्रस्तुत किया जाता है। जब उसे लगता है कि ये हमारे खिलाफ जा सकता है तो उसे किसी प्रकार टाल मटोल के उसे नहीं पेश किया जाता। तो यही हो रहा है जातिवार जनगणना के साथ भी यही हो रहा है। मेरे ख्याल से इनका अंदेशा है कि उनको शायद दिक्कतें बढ़ सकती हैं, उनकी राजनीतिक दिक्कतें, और जब चुनाव के इतना करीब होने के कारण शायद वो मुकर रहे हैं।
आ, ये भी एक अजीब विडंबना है कि जो जनगणना 2021 में होनी थी वो कोरोना के कारण नहीं हुई, जो सरकारी स्तर पर कहा गया और वो कन्विंसिंग आर्गुमेंट था, सही बात थी कि उसमें संभव भी नहीं था। लेकिन जब कोरोना दौर खत्म हुआ तब भी जनगणना का प्रयास नहीं किया गया। फिर बाद में पता चला कि जो देश के राष्ट्रीय जनगणना आयुक्त का कार्यालय है, रजिस्ट्रार जनरल का, वहाँ पे एलोकेशन भी बजट वगैरह का उसको मिल गया कि 9000 करोड़ खर्च होगा, ये होगा, डिजिटल इस बार काफी आ, आ, जो तरीके हैं इस्तेमाल किए जाएँगे, ये सारी चीजें मीडिया के थ्रू सामने आई। लेकिन फिर भी नहीं हुआ। 2023 आ गया, इस बीच में 2022 में कई जगह इलेक्शंस हुए और बाई इलेक्शन तो बीच-बीच में होते भी रहे थे। 2023-24 में भी जनगणना कराई जा सकती थी, लेकिन वो संभव नहीं हुई। अब ये कहा जा रहा है कि 2024-25 में जनगणना कराई जाएगी, उसका भी कोई निर्धारित कार्यक्रम सामने नहीं आया है।
बहुत सारे लोग ये आरोप लगा रहे हैं सरकार पर कि चूँकि जातिवार जनगणना की लोकप्रिय मांग समाज के जो सबाल्टर्न समूह हैं, जो खासकर पिछड़े वर्ग के लोग हैं, दलित लोग हैं, उनमें उठ रही है बहुत तेज़ी से, लोकप्रिय मांग है, तो उनको यह लगता है कि अगर हम जनगणना जातिवार नहीं कराएँगे तो इसका खामियाजा उनको लोकसभा के चुनाव में सामना उसका करना पड़ेगा। इस पहलू को कैसे देखते हैं? क्या सरकार जनगणना से बच करके क्या अपना ही नुकसान नहीं कर रही है? सरकारी कामकाज में, डेटा में कोई अगर मुल्क अपनी जनगणना ही न कराए और लगातार टालता रहे तो ये कैसे इसको देखते हैं एक समाजशास्त्री के तौर पे आप?
जी, इसमें दो पहलू हैं। एक तो ये कि जो कोई भी राजनीतिक दल सत्ता में होता है उसे दो कदम आगे सोचना पड़ता है। आप सही कह रहे हैं कि ये एक लोकप्रिय मांग है तो वो पहला कदम है, लेकिन सत्ताधीन दल को ये भी सोचना पड़ता है कि आंकड़े आएँगे तो क्या होगा। तो जब वो इसके बारे में सोचते हैं तो इस अंदेशे से, इस संभावना से वो घबराने लगते हैं कि अलग-अलग मांगे उठनी, उठनी, उठने लगेंगी जिनके बारे में उनको कुछ करना होगा और वो करने की हालत में नहीं होंगे और वो अपने को असहाय जताएँगे लोगों के सामने। तो इस, वो इससे बचने के लिए चाहते हैं कि जनगणना ही ना हो, आंकड़े ही ना सामने आए। तो वो ये न रहेगा बांस वाली बात है, तो अब आगे फिर बांसुरी बजेगी ही नहीं, तो फिर बच जाएँगे। और जैसा कि मैंने कहा कि इस सरकार का खास ये रवैया रहा है, क्योंकि अब ये एक आयामी राजतंत्र को एक आयामी बनाया जा रहा है। हमारे यहाँ जो आजादी के बाद जो राजतंत्र बना वो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड, बहुत सूक्ष्म राजतंत्र बना था और बहुत अच्छा सुव्यवस्थित राजतंत्र बना था, जिसके अलग-अलग अंग या आयाम थे जो एक दूसरे से स्वायत्तता कायम किए हुए थे, एक दूसरे से उनको स्वायत्त रहना था, आजाद रहना था। तो
राजतंत्र मतलब प्रजातंत्र की बात आप कर रहे हैं।
जी जी जी, प्रजातंत्र हमारे आजादी के बाद जो नेहरू युग में जो ये सारे रजिस्ट्रार जनरल का, का जो ओहदा है और उस उनका जो उनका जो ऑफिस है वो सरकार से स्वायत्त है, वो आजाद है सरकार से। जैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आजाद है और जो तमाम सीएसओ जैसे central statistical organisation, national sample survey, इनको कम से कम इन प्रिंसिपल सरकार से आज़ादी प्राप्त है, क्योंकि मुक्त संस्थाएँ ही सही सही जानकारी प्रस्तुत कर सकती हैं।
ji ji.
नहीं तो जैसे पुराने जमाने राजाओं के साथ होता था कि आप बुरी खबर लाए तो आप ही आपकी ही शामत आएगी।
हम्म।
तो इसीलिए कोई बुरी खबर राजा को देता ही नहीं था। तो प्रजातंत्र में कम से कम, और विकसित देशों में भी यही ये है कि आंकड़े इकट्ठे करने वाले जो सार्वजनिक आंकड़े हैं, इकट्ठे करने वाली संस्थाओं को थोड़ी आज़ादी दी जाती है कि वो सरकार से अलग रहें और सरकार के काबू में न रहें, उनसे नियंत्रण सीधे सीधे नियंत्रण में न रहें, हालाँकि वो सरकारी संस्थाएँ हैं।
जी।
तो ये जो परंपरा थी, अब इस परंपरा को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। अब ये सारा राजतंत्र, ये सरकार चाहती है कि सारा राजतंत्र एक ही स्वर में बोले और ये स्वर जय जयकार का हो, और उसे ये भी नहीं भाता कि अब चुप्पी भी उनको मंजूर नहीं है, उनको प्रशंसा चाहिए, जय जयकार चाहिए। तो ऐसा जब व्यापक माहौल ऐसा बन रहा है तो जनगणना भी एक इसमें अपघात है, ये ये भी एक शिकार है इसका।
आमतौर पे दुनिया भर में जहाँ भी लोकतंत्र है और बल्कि जहाँ लोकतंत्र नहीं है, जहाँ डेमोक्रेसी नहीं है, ऐसे भी मुल्कों में जनगणना कराई जाती है, क्योंकि उनको भी आंकड़े चाहिए, उन शासकों को भी। हमारे यहाँ तो कॉलोनियल जो रूल था उस समय जनगणना कराई जाती थी, उनको अपने इंटरेस्ट में ज़रूरी था। और अभी जो जनगणना हो रही थी उसमें लगातार हम देख रहे हैं कि अपने मुल्क में भी धर्म का, जातियों का भी डेटा लिया जाता था, एस सी एस टीज का और माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोगों का। इसके अलावा पेशे के बारे में, एजुकेशनल स्टेटस के बारे में वगैरह वगैरह। केवल ओबीसी और अपर कास्ट के आंकड़े ये नहीं आ पाते थे, ये बात सही है। तो अब ये दलील एक दी दी जा रही है और बहुत दिनों से कि भाई इनको क्यों रोका जा रहा है। वैसे भी ओबीसी का रिजर्वेशन है और ओबीसी के रिजर्वेशन को लेकर बहुत सारा कंफ्यूजन रहा। मंडल आयोग जब बना, मंडल साहब को भी आंकड़े नहीं मिले कि कितनी आबादी है, उनको अंदाज से बताना पड़ा कि इतनी हमको लगता है। फिर उन्होंने रिकमेंड भी किया कि जनगणना इसलिए भी होनी चाहिए कि उनको आंकड़े नहीं मिल पाए ठीक से, और जिसकी वजह से वो बहुत एक्यूरेट नहीं एक आंकड़ा निकाल सके। सतीश जी, आपको क्या लगता है कि सरकारी कामकाज के लिए, प्रशासन को बेहतर चलाने के लिए जो जनगणना ज़रूरी मानी जाती रही है हर क्षेत्र के विशेषज्ञों द्वारा, इसके अलावा आप क्या और सोचते हैं कि आज के कॉन्टेक्स्ट में इंडिया में, भारत जैसे मुल्क में जातिवार जनगणना क्यों और ज़रूरी है?
जी, जो परंपरागत तर्क दिए जाते हैं, यानी जो पहले से दिए जा रहे हैं, वो कुल मिला के यही है कि अच्छी जानकारी और बहुत सटीक जानकारी होगी तो जो कार्यक्रम, सरकारी कार्यक्रम है, कल्याणकारी कार्यक्रम है, उनके गठन में, उन, उनको, उनके डिजाइन में मदद मिलेगी और योजनाएँ भी सटीक बनेंगी और उन लोगों तक पहुँच पाएँगी जिन तक पहुँचना चाहिए। सीधी सी बात है, इसमें कोई बहुत पेचीदगी नहीं है कोई बड़ी। और ये बहुत कई सालों से, ये कई दशकों से ये तर्क दिए जा रहे हैं और कई बार कोर्ट की तरफ से भी मांग हुई है कि फलाना चीज के लिए हमारे पास आंकड़े नहीं है, फलाना चीज के पास के लिए आप कुछ कराओ, कुछ आंकड़े उपलब्ध कराओ। लेकिन मेरे ख्याल से आज के भारत में, खासकर पिछले 10-12 साल से जो दौर चला है, उस दौर में एक और नया कारण है जिसके जिसके लिए हमें जातिवार जनगणना कराना आज लाजमी है, और वो ये है कि पिछले दशक में ये धारणा अब बदलने लगी है कि कम से कम सार्वजनिक क्षेत्र में, राजनीतिक क्षेत्र में जाति नामक चीज को सिकोड़ कर उसे लगभग कथित निम्न जाति का पर्याय बना दिया गया है। मानो ये एक समस्या है, जैसे गरीबी एक समस्या हुआ करती थी, वैसे जाति एक समस्या है, और ये समस्या वो लोग हैं, हम नहीं, वो लोग हैं। तो इसलिए जाति को,
माने अगर जातिवादी कोई है तो वही है, नीचे के लोग।
हाँ, जो जाति की बात करता है, जो जाति के आंकड़े माँगता है, वो जातिवादी है। और इससे क्या होता है कि सबसे ज्यादा फायदा जिस वर्ग को मिल रहा है जाति व्यवस्था का, उस वर्ग को गुमनामी का एक और तोहफा भी दे, साथ में दे दिया जाता है, लगभग यानी एक वरदान कि आप जाति को भुनाते जाओ, इसमें कोई रोक टोक नहीं है, बल्कि इसको हम आपके, आपको गुमनाम रहने का उसका रास्ता भी हम साफ कर देते हैं।
आप, आपका संकेत साफ साफ है, अपर कास्ट हिंदू समाज।
जी, तो जब इस तरह के आंकड़े आएँगे, जनगणना के की जो जानकारी होती है वो काफी सीमित होती है, क्योंकि ये बहुत ही व्यापक प्रक्रिया है और इसे लंबा चौड़ा बनाने का इसमें ज्यादा गुंजाइश नहीं होती। लेकिन इस सीमित जानकारी से भी ये बिल्कुल साफ हमें पता चल सकता है कि मोटे तौर पर संसाधनों का वितरण, जातिगत वितरण किस तरह का है, और जो संपन्न वर्ग है उसकी जातीय, उसका जातिगत पहचान उसकी क्या है। तो एक तरह से ये कोई छिपी हुई बात नहीं है, जिसे अंग्रेजी में पब्लिक सीक्रेट कहते हैं, कि ऐसा राज जो सर्वविदित हो। वो ये राज की जो संपन्न लोग ज़्यादातर कथित ऊँची जातियों के हैं, ये तो सभी को मालूम है, लेकिन जनगणना एक ऐसी चीज़ है जो ऐसे प्रमाण तैयार करेगी जिसके खिलाफ बोलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। आजकल क्या है कि वो सौ सुनार की एक लोहार की वाले वाला मुहावरा है ना तो ये सौ सुनार वाले छोटे छोटे ये तर्क पेश करते हैं जिससे कि जातिगत विभाजन की जो गहराई है उसको कम करके बताया जा सके। लेकिन जनगणना ये लोहार वाली चीज़ है, तो एक ऐसा इतना बड़ा हथौड़ा है ये कि इसके प्रमाण जब सामने आएँगे तो इसके आगे और कुछ टिक नहीं पाएगा। तो इसलिए भी थोड़ा जो सत्ता में जो वर्ग होता है और जो जिसका रुझान ज़्यादातर कथित सवर्णों की ओर है, उनको जनगणना से घबराहट होती है या उनके आंकड़ों से घबराहट होती है। तो मेरे ख्याल से हमारे, हमारा समाज जिस चरण तक आज पहुँचा है जाति के सवाल को लेकर के, उसमें यह बहुत ज़रूरी है कि हर नागरिक से यह सवाल पूछा जाए कि आपकी जाति क्या है। जवाब में भले ही वो ये कहे कि मेरी कोई जाति नहीं है या मैं जाति में नहीं विश्वास करता हूँ, लेकिन ये सवाल ज़रूर पूछा जाए, क्योंकि हम इस सहज बोध से बचें कि जाति नाम की चीज़ केवल कथित निम्न जाति की, की समस्या है और वो समस्या उधर है, समस्या इधर नहीं है। क्योंकि इस ऐसा करने से हम जाति की मूल जो उसकी उसका जो मूल तत्व है वो है पारस्परिकता, उसे हम भूल जाते हैं। तो इसकी जाति एक रिश्ता है, वो कोई चीज़ नहीं है या कोई चरित्र गुण नहीं है। जैसे हमारे आपके का वज़न कुछ होगा, हमारा कद कुछ होगा, ये सब हर व्यक्ति का चरित्र गुण है। ऐसा गुण नहीं है जाति। जाति एक रिश्ते का मामला है। हमारे और आपके बीच में जो रिश्ता है उस रिश्ते से जाति पैदा होती है। जाति मुझमें नहीं है ना आप में है, हम दोनों के रिश्ते में जाती है। तो इसका एहसास लोगों को तब होगा जब सबको लगेगा, सबसे पूछा जाएगा कि भाई आपकी जाति क्या है। आज ऐसा होता है कि जातिगत जो आंकड़े हैं, जानकारी है, वो कथित निम्न जातियों तक सीमित रखी जाती है, जिससे बाकी जो संपन्न वर्ग है और जो कथित सवर्ण लोग हैं उनको ये खुशफहमी में रहने दिया जाता है कि उनकी कोई जाति नहीं है या कम से कम जाति से उनका कोई वास्ता नहीं है। और ये कम से कम सहजबोध के तौर पे, कॉमन सेंस के स्तर पे इस पर प्रहार करना ज़रूरी है, जो जनगणना के माध्यम से हो सकता है।
आ, बहुत महत्वपूर्ण परिप्रेक्ष्य आपने प्रस्तुत किया इस सवाल के जवाब में। आ, मैं बिल्कुल आखिरी सवाल, क्योंकि हमारे पास समय कम है, बिल्कुल आखिरी सवाल और थोड़ा सा राजनीतिक सवाल है, फिर भी मैं पूछूँगा, जो 2024 का चुनाव है उसमें क्या ये मसला वाकई एक बड़ा मसला बनने जा रहा है? सामाजिक समीकरणों के हिसाब से?
जी, अब ऐसा है कि पिछले दस, ग्यारह साल, दस एक सालों में जो हम जैसे लोगों की जो राजनीति से बाहर हैं और उसके पर्यवेक्षक हैं, यानी बस हम देखने वाले हैं, हम खिलाड़ी नहीं हैं, तो हम जैसे लोगों की जो समझ है वो इतनी बार फेल हो गई है कि अब मुझे कुछ कहने का कोई अधिकार नहीं रह गया है, नहीं मुझे इसका धैर्य है कि अब तक के जो राजनीतिक समीक्षक हैं उन्होंने समझा था कि नोटबंदी जैसे बहुत बड़े लगभग प्रलय जैसा जो हालत थी लोग, जितना यानी भुगतना पड़ा लोगों को, उसका उसकी कीमत सरकार को चुकानी होगी, सरकार चाहे किसी की भी हो, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जीएसटी को लीजिए, फिर जो महामारी कोविड को की व्यवस्था को लेकर के जो जिस तरह के बहुत सवाल उठे थे, और ये खासकर कोविड के, ये केवल गरीबों का मामला नहीं था कोविड में, मध्य वर्ग के लिए भी बहुत सारी कठिनाइयां पैदा हुई, जो कम से कम बाद में तो ये बिल्कुल साफ था कि ये प्रबंधन की कठिनाइयां हैं, ये कोई कुदरती महामारी को अपने आप में कुदरती है, लेकिन उसके लिए इंतजाम करना तो इंसानों का काम है, सरकार का काम है, उसमें कई सारी कमियां रह गई थी।
कोविड सबके लिए था।
इसके बावजूद भी कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा है। तो मैं, मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूं कि अब हमारी आ, मेरी तरफ से मैं कुछ कहने की हालत में नहीं हूं। अगर मैं कहूं कायदे से तो फर्क पड़ना चाहिए, लेकिन पहले हम देखते आए हैं कि इन सारे जो जिनको मैंने अभी गिनाया उसमें ऐसा नहीं हुआ, तो इस बार भी हो सकता है कि हम सबको नहीं पता, लेकिन सरकार को कम से कम इस सरकार को किसी प्रकार का वरदान मिला हुआ है, कोई खास कवच है उनके पास, जो ये सारे जो मुद्दे उठने चाहिए और जो रोष है, आक्रोश है जनता का, उससे बचने का इनके पास कोई खास तरह का उनको वरदान मिला हुआ है शायद। तो मैं कुछ कह नहीं सकता कि, कि इसका क्या होगा, कायदे से होना चाहिए, लेकिन फिर इसमें भी जन खास जनगणना को लेकर के ये दुविधा वाली बात है कि एक तरफ तो लोकप्रिय मांग है, दूसरी तरफ इसके आगे के जो कदम है, अगर ये जनगणना कराई जाती है तो उससे जो मांगे उठेंगी उनको कौन झेलेगा और किस प्रकार इसकी जो राजनीतिक इसके समीकरण है वो कैसे बदलेंगे, इन सबको लेकर के जोड़ तोड़ चल रहा है।
जी।
और इसके बारे में कुल मिलाकर के मैं अपने हाथ खड़े कर रहा हूं कि मेरे पास इसका कोई जवाब नहीं है कि होगा या नहीं होगा।
<laughs> तो एक समाजशास्त्री को जैसा कहना चाहिए, जैसा बोलना चाहिए, जिस तरह विश्लेषित करना चाहिए, सतीश जी ने वैसा ही किया है। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर देशपांडे आप, आप आज के इस कार्यक्रम में शरीक होने के लिए। नमस्कार।